दोस्तों, मसूरी उत्तराखंड के सबसे पॉपुलर रोमांटिक हिल स्टेशनों में से एक है, जो कि अपनी प्राकृतिक सुंदरता के कारण मशहूर है। यही कारण है कि गढ़वाल हिमालयन पर्वतमाला की तलहटी के बीच स्थित मसूरी को क्वीन ऑफ हिल्स भी कहा जाता है। दोस्तों, समुद्र तल से मसूरी 7000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है और यह राजधानी देहरादून से 35 किलोमीटर दूर है। मसूरी की प्राकृतिक सुंदरता इसे हनीमून के लिए एक बहुत ही लोकप्रिय प्लेस बनाती है। यदि आप भी हिमालयन की बर्फ से ढकी चोटियों के साथ साथ हरे भरे ढलानों के खूबसूरत नज़ारों का लुत्फ उठाना चाहते हैं तो मसूरी जाना सबसे अच्छा विकल्प है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको मसूरी से घूमने लायक कुछ स्थलों के बारे में बताएंगे, लेकिन इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ें, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल Yatra Guru को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बनी बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारे चैनल की नई अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। लाल टिब्बा मसूरी दर्शनीय स्थान। दोस्तों, लाल टिब्बा मसूरी से करीब 6 किलोमीटर की दूरी पर लंढौर में डीपो हिल के टॉप पर मौजूद है। आपको बता दें कि इस क्षेत्र में सबसे ऊंचा स्थान होने के कारण ही लाल टिब्बा आपके जीवन का सबसे आश्चर्यजनक दृष्टिकोण होगा। लाल टिब्बा का अर्थ लाल पहाड़ी होता है। 2275 मीटर यानी 7164 फीट की ऊंचाई पर स्थित लाल टिब्बा मसूरी के दर्शनीय स्थलों की यात्रा को पूरा करने के लिए एक आदर्श स्थल है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस जगह पर लंबे समय से ब्रिटिश शासकों का राज रहा है, लेकिन वर्तमान समय में यहाँ भारतीय सैन्य सेवाओं का कब्जा है। यह जगह बेहद आरामदायक है और इसमें ब्रिटिश आर्किटेक्चर के अवशेष भी मौजूद हैं। लेक मिस्ट मसूरी दर्शनीय स्थल। मसूरी के दर्शनीय स्थलों में से एक यह स्थान अपने परिवार और दोस्तों के साथ समय बिताने के लिए परफेक्ट है। दोस्तों, क्वीन ऑफ हिल्स यानी मसूरी की सबसे खूबसूरत स्थलों में से एक प्राचीन झील है लेक मिस्ट। पन्ना के पानी को हरे भरे वन क्षेत्रों द्वारा कवर किया गया है, जो पूरे परिदृश्य को एक शानदार छवि देता है। यह केम्प्टी फॉल के मार्ग पर आता है। यह स्थल मसूरी में देखी जाने वाली सबसे खूबसूरत स्थलों में से एक है। इस जगह की एक और प्लस पॉइंट है कि यह जगह कम भीड़ भाड़ वाली है, इसलिए आप प्रकृति की गोद में शांति का आराम से आनंद ले सकते हैं। भट्टा फॉल्स मसूरी पर्यटन स्थल। दोस्तों, भट्टा गांव के पास ही मसूरी देहरादून रोड पर मसूरी से भट्टा फॉल्स 7 किलोमीटर यानी 4.5 मील दूरी पर है। भट्टा फॉल्स मसूरी पर्यटन स्थल। दोस्तों, भट्टा गांव के पास ही मसूरी देहरादून रोड पर मसूरी से भट्टा फॉल्स 7 किलोमीटर यानी 4.5 मील दूरी पर है। मसूरी आने वाले लोगों के लिए यह जगह एक प्रमुख पर्यटन आकर्षण है। इस जगह पर कुछ भोजनालय हैं जहां पर आपको नूडल्स, उबले हुए अंडे, सूप और अच्छी कॉफ़ी का आनंद उठा सकते हैं। क्लाउड्स एंड मसूरी पर्यटन स्थल। दोस्तों, लाइब्रेरी से 6 किलोमीटर पश्चिम में क्लाउड्स एंड में मसूरी का अंत दिखाई देता है। यह घने जंगलों से ढका हुआ है और बेनोग वन्यजीव अभयारण्य तक 2 किलोमीटर की दूरी पर है।
आपको बता दें कि यह स्थान एक सुंदर वॉकिंग ट्रैक है। यह जगह अगलर नदी घाटी का एक शानदार दृश्य भी प्रस्तुत कराती है। गन हिल मसूरी पर्यटन स्थल। दोस्तों, कहा जाता है कि एक विलुप्त ज्वालामुखी गन हिल मसूरी के पूरे क्षेत्र में 2024 मीटर की ऊंचाई पर दूसरा सबसे ऊंचा स्थल है। दूर दूर तक फैली पहाड़ियां घाटी को चित्रित करती हैं। कोहरों से ढके हुए पेड़ प्रकाश में हिमालय की सफेद टोपी के रूप में चमकते सूरज की एक झलक दिखाई देती है। गन हिल का एक दिलचस्प इतिहास है जो गन हिल की लोकप्रियता का समर्थन करता है। ऐसी मान्यता है कि इस पहाड़ी से अंग्रेज प्रत्येक दोपहर एक नाव पर आग लगाते थे ताकि वहां के निवासियों को समय का पता चल सके। वास्तव में इस जगह पर आने के बाद पर्यटक सुकून और शांति का अनुभव करते हैं। द मॉल मसूरी पर्यटन स्थल। दोस्तों, मसूरी के केंद्र में स्थित द मॉल एक औपनिवेशिक अवशेष है। मनोरंजन के लिए पर्यटकों के लिए यहाँ कई वीडियो गेम, पार्लर और स्केटिंग रिंग भी मौजूद हैं। इसके पास में ही एक तिब्बत बाजार है जहाँ पर आपको विविध संस्कृति की झलक देखने को मिलेगी। इस स्थल पर आप अक्सर लेखक रस्किन बॉन्ड को कैम्ब्रिज बुक स्टोर ब्राउज करते हुए पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। हमें कमेंट बॉक्स में यह ज़रूर बताएं कि क्या आप भी इन जगहों पर कभी गए हैं या नहीं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।